Bhopal में सुबह से ही बारिश का दौर जारी है। Madhya Pradesh के 13 से अधिक जिलों में Yelo Alert जारी किया गया है। इंदौर, उज्जैन समेत कई जिलों में बिजली गिरने की संभावना है। वहीं नर्मदापुरम, झाबुआ समेत कई जिलों में Yelo Alert जारी किया गया है। तो Bhopal में सुबह से बारिश का दौर लगातार जारी है। Madhya Pradesh के 13 से अधिक जिलों में Yelo Alert जारी किया गया है। नर्मदापुरम, झाबुआ समेत कई जिलों में Yelo Alert जारी किया गया है। इसके अलावा इंदौर, उज्जैन समेत कई जिलों में बिजली गिरने की भी संभावना बनी हुई है। ये अलर्ट जारी किया गया कि वहां पर भी बिजली गिरने की जो संभावना है वो हो सकती है, लेकिन Yelo Alert के तौर पर कुछ कुछ जिलों को चिन्हित कर लिया गया है। Bhopal में सुबह से ही बारिश का जो दौर है वो चल रहा है। हालांकि आपको ये भी बता दें कि इसको लेकर तमाम तरीके के जो कदम हैं वो उठा लिए गए हैं। अगर हम नगर निगम की बात करें या फिर प्रशासन की बात करें तो लगातार जो है पहले से ही पुख्ता इंतजाम जो है वो किए गए हैं। ऐसे जो दावे हैं वो सामने आ रहे हैं। अमृतांशी हमारे साथ जुड़ गई हैं। अमृतांशी, सुबह से ही बारिश का जो दौर है वो जारी है। अभी फिलहाल सुबह की क्या तस्वीरें, क्या अभी भी पड़ रही है बारिश?
देखिए, मैं आपको बता दूं, अगर हम राजधानी Bhopal की बात करें तो राजधानी Bhopal में सुबह से ही तेज़ बारिश और गरज चमक का दौर जारी है। फिलहाल अगर मैं आपको यहाँ की तस्वीरें दिखाऊं तो यहाँ पर सुबह से ही बारिश हो रही है और अगर हम मौसम की बात करें तो सुबह से ही यहाँ पर अंधेरा छाया हुआ है।
हम्म
अ, कई जगहों पर बारिश को लेकर Yelo Alert जारी कर दिया गया है और उसमें राजधानी Bhopal, इंदौर समेत कई जिले शामिल हैं। चाहे हम बात करें छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, मंडला, खंडवा, यहाँ पर सभी जगह जो है Yelo Alert जारी कर दिया गया है। वहीं उद-, अगर हम बात करें, अ, Bhopal इंदौर संभाग की तो इंदौर, उज्जैन, नर्मदापुरम, सागर और जबलपुर शहडोल संभाग में गरज चमक के साथ आज बिजली गिरने के भी आसार हैं। अंजलि, मैं आपको बता दूं कि सुबह से ही तेज़ बिजली के कड़कड़ाने का दौर राजधानी Bhopal में जारी है।
हम्म
उसके बाद तेज़ बिजली गरजी और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बारिश भी देखने को मिल रही है। मतलब अगर हम माने तो दो से तीन घंटे निकल चुके हैं और लगातार कभी बारिश तेज़ हो रही है, कभी धीमी हो रही है। तो बारिश का दौर तो यहाँ पर लगातार जारी है, लेकिन जो सबसे बड़ा खतरा एक दुबा-, यहाँ पर राजधानी Bhopal में देखने को मिल रहा है वो है तेज़ बिजली के साथ गरज चमक का, क्योंकि सुबह से ही काफ़ी ज़्यादा तेज़ गरज चमक है यहाँ पे। तो कहीं ना कहीं एक लोगों के बीच में डर का माहौल है जो कि सुबह-सुबह निकलते हैं आमतौर पर मॉर्निंग वॉक पर।
हम्म
आज सभी जगह पूरी सड़कें खाली हैं क्योंकि तेज़ बारिश के साथ जो बिजली का अलर्ट है वो कहीं ना कहीं थोड़ा ड-, दो लोगों को डरा भी रहा है।
जी।
और मौसम विभाग ने भी इसका अलर्ट जारी किया है कि लोग जब घरों से बाहर निकलें तो वो मोबाइल फ़ोन्स पर बिल्कुल भी बात ना करें क्योंकि इसमें बिजली गिरने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है।
हम्म बिल्कुल।
तो ये जो अलर्ट है पूरा वो मौसम विभाग ने जारी कर दिया है और आप देख ही रहे हैं कि यहाँ पर जो बारिश है वो लगातार जारी है और ये जो लगातार बारिश चल रही है दो से तीन घंटे से कहीं ना कहीं एक ये परेशानी बन जाती है, क्योंकि जो धीमी बारिश होती है जो कि लगातार चलती है ये लोगों को परेशान कर देती है और ऐसे में ही जल भराव की स्थिति सभी जगहों पर, निचली बस्तियों पर, गड्ढों पर, हो जाती है।
हम्म
जी।
हम्म, बिल्कुल सही कहा आपने कि परेशानी तो यहाँ पर खड़ी हो जाती है लोगों के लिए, लेकिन यहाँ पर वाटर लॉगिंग ना हो जाए उसके लिए क्या व्यवस्थाएं जो हैं वो की हुई हैं?
देखिए, नगर निगम लगातार दावे कर रहा है कि कई व्यवस्थाएं की गई हैं, नालों की सफाई भी की गई है और भी कई चीज़ें हैं जैसे कि नालों की सफाई है, निचली बस्तियों को पक्का किया गया है और रोड्स को भी बना दिया गया है, ऐसे नगर निगम दावे करता है। लेकिन अंजलि, अगर हम नज़र डालें राजधानी Bhopal की रोड्स की एक बार, तो यहाँ पर रोड्स जो हैं वो पूरी तरीके से उखड़ी हुई हैं और बारिश की वजह से कहीं ना कहीं जो रोड्स हैं और भी ज़्यादा ख़राब हो गई हैं और अब बारिश के दौरान इन चीज़ों की मरम्मत का काम बिल्कुल भी नहीं हो सकता क्योंकि राजधानी Bhopal में लगातार बारिश जारी है।
हम्म। हम्म।
अगर मैं आपको यहाँ की रोड्स का ही नज़ारा दिखाऊं, आप देख सकते हैं यहाँ पर रोड्स आदि जो है वो उखड़ी पड़ी हुई हैं और पानी जो है उसको रिसाव के लिए कोई जगह नहीं मिल रही। वाटर लॉगिंग या जल भराव की स्थिति जब ही बनती है जब कोई ड्रेनेज सिस्टम ना हो। तो नगर निगम दावा तो कर रहा है कि ड्रेनेज सिस्टम काफ़ी ज़्यादा अच्छा है राजधानी Bhopal का, लेकिन जब इससे पहले जुलाई की पहली बारिश हुई थी तब ये देखने को मिला कि कई जगहों पर ड्रेनेज सिस्टम पूरी तरीके से ब्लॉक हो चुका है, उसमें कचरा भर चुका है, तो पानी को निकलने की जगह नहीं मिली और इसी वजह से कई जगहों पर वाटर।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। लेकिन आने वाले समय में ये भी कहा जा रहा है कि काफ़ी ज़्यादा बारिश जो है वो हो सकती है, लेकिन उसके लिए यहाँ पर क्या तस्वीरें निकलकर सामने आती हैं और जो दावे किए जाते हैं वो कितने पूरे होते हैं वो हालांकि देखना होगा। बहुत शुक्रिया आपका।